नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन और मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। तीसरे वनडे से पहले टीम इंडिया को बड़ा झटका लगा है। जी हां, तीसरे वनडे से पहले राहुल बाहर हो गए हैं। दो वनडे मुकाबले भारत ने जीत लिए हैं। श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले ने भारत ने शानदार प्रदर्शन करते हुए 373 रन बनाए थे और भारत ने इस मुकाबले को सड़सठ रनों से अपने नाम कर लिया था। दूसरे मैच में भारत ने चार विकेट से मुकाबले को अपने नाम किया। kl Rahul ने एक शानदार पारी खेली चौंसठ रनों की, जिसकी बदौलत टीम इंडिया ने दूसरा वनडे मुकाबला जीत लिया था। लेकिन तीसरे वनडे मुकाबले से पहले टीम इंडिया को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि टीम इंडिया के हेड कोच राहुल द्रविड़ खराब तबीयत के कारण शायद तीसरे वनडे में मौजूद नहीं रहेंगे। बताया जा रहा है कि हाई ब्लड प्रेशर की वजह से सीधा कलकत्ता वनडे के बाद वो बेंगलुरु पहुंच गए हैं। थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट उन्हें दिया जा रहा है। तीसरा वनडे मुकाबला तिरुवनंतपुरम में खेला जाएगा 15 जनवरी रविवार को, लेकिन वहां पर शायद कोच राहुल द्रविड़ मौजूद नहीं होंगे क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है और थोड़ी बहुत तबीयत खराब है उनकी, जिसकी वजह से उन्हें तिरुवनंतपुरम नहीं रवाना किया गया है। उन्हें वहां से बेंगलुरु भेजा गया है, जहां पर उनका कुछ देर के लिए इलाज किया जाएगा। हो सकता है कि रविवार तक शायद तिरुवनंतपुरम पहुंच जाएं राहुल द्रविड़, लेकिन शायद टीम इंडिया के लिए बड़ा झटका हो सकता है, क्योंकि बिना कोच के भी टीम इंडिया को उतरना पड़ सकता है या कोई स्टैंड बाय कोच आपको वहां पर नजर आ सकता है। सिलसिलेवार बात करें तो टी ट्वेंटी सीरीज पहले भारत ने जीती थी, तीन मुकाबलों की ये सीरीज थी, दो एक से भारत ने अपने नाम की थी। उसमें हार्दिक पांड्या कप्तानी कर रहे थे। उसके बाद वनडे सीरीज शुरू हुई, क्योंकि वनडे वर्ल्ड कप हम नजरें बनी हुई हैं। अक्टूबर में भारत में ही ओडीआई विश्व कप खेला जाएगा और वहां पर उससे पहले अब करीब पंद्रह वनडे मुकाबले बचे हैं भारत के पास, जो शायद तैयारी के लिए पर्याप्त नहीं होंगे, क्योंकि अभी भी टीम इंडिया एक्सपेरिमेंट के फेज से गुजर रही है। अभी भी हम देख रहे हैं कि दोहरा शतक जड़ने वाले ishan kishan बाहर बैठे हैं। शायद सूर्य कुमार यादव को वनडे में मौका मिलना चाहिए और अभी तक सूर्य कुमार यादव को वनडे में मौका नहीं मिल रहा है। इसके अलावा बात करें तो कुलदीप यादव को मौका दिया गया दूसरे वनडे में, उन्होंने शानदार गेंदबाजी की, प्लेयर ऑफ द मैच भी बने। और तीसरे वनडे के लिए यहां पर Playing 11 को लेकर थोड़ी बहुत कश्मकश जरूर है, क्योंकि दो वनडे मुकाबले भारत ने जीत लिए हैं। तीसरा वनडे मुकाबला अब सीरीज का निर्णायक मुकाबला हम नहीं कह सकते। ये मैच श्रीलंका तो साख बचाने के लिए खेलेगा ही, लेकिन भारत इसमें शायद एक्सपेरिमेंट कर सकता है। शायद ishan kishan को मौका दिया जा सकता है, शायद सूर्य कुमार यादव को मौका दिया जा सकता है। श्रेयस अय्यर की बात करें तो दोनों ही पारियों में श्रेयस अय्यर ने अट्ठाईस अट्ठाईस रन बनाए थे। पहले वनडे मुकाबले में विराट कोहली ने शानदार शतक जड़ा था, 113 रनों की पारी विराट कोहली ने खेली थी। दूसरे वनडे मुकाबले में विराट कोहली चार रन बनाकर आउट हो गए। विराट कोहली कोई समस्या ज्यादा बड़ी नहीं है, फॉर्म वापस आ चुका है, एक आध मैच में दिन खराब होता है हम कह सकते हैं। rohit sharma जिन्होंने पहले वनडे मुकाबले में तिरासी रनों की पारी खेली थी, दूसरे वनडे मुकाबले में rohit sharma भी जल्दी आउट हो गए।
शुभमन गिल की बात करें, श्रेयस अय्यर की बात करें, फॉर्म अभी सवालिया निशान है। हालांकि शुभमन गिल ने भी पहले वनडे मुकाबले में अच्छी पारी खेली थी 70 रनों की, लेकिन क्या तीसरे वनडे में Playing 11 में कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है और कोच राहुल द्रविड़ के बिना टीम इंडिया को नुकसान होगा? कितना बड़ा नुकसान ये हो सकता है अगर कोच राहुल द्रविड़ तीसरे वनडे के लिए वहां पर मौजूद नहीं होंगे? आपको क्या लगता है, कोच राहुल द्रविड़ के बिना टीम कमजोर हो जाती है? इसके अलावा Playing 11 कैसी होगी टीम इंडिया की तीसरे वनडे के लिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और अगर अभी तक आपने न्यूज़ नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए न्यूज़ नेशन।